नमो नमः। आज हम लोग संस्कृत NCERT class eighth का तृतीय पाठ पढ़ेंगे, जिसका नाम है डिजीभारतम्। डिजीभारतम् का मतलब है कि डिजिटल भारतम माने इंडिया, डिजिटल इंडिया। जैसे ये शब्द आजकल बहुत ज़्यादा उपयोग में आ रहा है, डिजिटल इंडिया। उसी के बारे में इसमें बताया गया है कि डिजिटल इंडिया का मतलब क्या है। इंटरनेट ने हमारे जीवन को कितना सरल बना दिया है। इंटरनेट के माध्यम से किसी भी विषय की जानकारी सरलतापूर्वक मिल सकती है। यह एक सामाजिक प्लेटफॉर्म है जहां हम दुनिया के किसी भी कोने में बैठे लोगों से किसी भी विषय में विचार विमर्श कर सकते हैं। यह ज्ञान का सागर है। ऐसे ही भावों को यहाँ सरल संस्कृत शब्दों में व्यक्त किया गया है। तो चलिए इसको पढ़ते हैं कि इसमें क्या क्या है। अद्य संपूर्ण विश्वे डिजिटल इंडिया इत्यस्य चर्चा श्रूयते। अद्य आज संपूर्ण विषय पूरे दुनिया में, पूरे विश्व में डिजिटल इंडिया इत इत अस्य इस तरह की इसकी चर्चा श्रूयते माने सुनी जाती है। आज आज संपूर्ण विश्व में डिजिटल इंडिया इसकी चर्चा सुनी जाती है। अस्य पदस्य का भावा इति, अस्य इस पदस्य पद का का भावा, क्या भाव है, क्या अर्थ है, इति यह मनसि जिज्ञासा उत्पद्यते, यह जानने की इच्छा मन में उत्पन्न होती है। जिज्ञासा माने जानने की इच्छा, मनसि माने मन में, उत्पद्यते माने उत्पन्न होती है। काल परिवर्तनेन सह मानवस्य आवश्यकता अपि परिवर्तते। काल परिवर्तनेन अर्थात समय परिवर्तन के, सह माने साथ साथ, मानवस्य मानव की आवश्यकता अपि आवश्यकताएं भी परिवर्तते बदलती हैं। प्राचीन काले ज्ञानस्य आदान प्रदानं मौखिकम आसीत्। प्राचीन काले प्राचीन काल में ज्ञानस्य ज्ञान का आदान प्रदान मतलब कि ज्ञान का देना और लेना मौखिकम आस, आसीत मतलब मौखिक था, मुंह जवानी बोल करके होता था। विद्या चा श्रुति परंपराया गुहा ग्रहाते स्म, और विद्या कैसे ग्रहण की जाती थी? विद्या श्रुति परंपरा सुनने और, और सुनाने के द्वारा ग्रहण की जाती थी। मतलब एक व्यक्ति किसी को बोलता था और दूसरा व्यक्ति सुनता था, इस तरीके से विद्या ग्रहण की जाती थी। अनंतरम तालपत्रों उपरि भोज पत्रों उपरि चा लेखन कार्यम आरब्धम। अनंतरम माने बाद में, तालपत्रों उपरि तालपत्र के ऊपर, भोजपत्रों उपरि भोजपत्र के ऊपर, लेखन कार्यम लिखने का कार्य, आरब्धम माने प्रारंभ हुआ।
थोड़े समय, कुछ समय बाद फिर तालपत्र पर और भोजपत्र पर लिखने का कार्य प्रारंभ हुआ। परिवर्तनी काले कर्गदस्य लेखन्या च आविष्कारेण सर्वेषामेव मनोगतानां भावानां कर्गदो उपरि लेखनं प्रारब्धम। तो परिवर्तनी काले मतलब और थोड़े समय के बाद कर्गदस्य कागज, लेखन्या और कलम चा कागज और कलम का आविष्कार से, आविष्कारेण आविष्कार से सर्वेषां मनोगतानां भावानां सभी के मन के भावों को कर्गदो उपरि कागज के ऊपर लेखनम लिखना प्रारब्ध माने प्रारंभ हुआ। कुछ और समय बीता तो कागज और कलम के आविष्कार से सभी के मन के भावों को कागज के ऊपर लिखना प्रारंभ हुआ। टंकण यंत्रस्य आविष्कारेण तु लिखिता सामग्री टंकिता सती बहुकालाय सुरक्षिता अतिष्ठत। टंकण यंत्र से मतलब टंकण यंत्र को कहते हैं, टाइपराइटर को कहते हैं टंकण यंत्र। तो टाइपराइटर का आविष्कारेण आविष्कार से लिखिता सामग्री माने लिखी हुई सामग्री टंक टंकिता माने की टाइप होने पर, टंकण टंकिता माने टाइप होने पर सती बहुकालाय होने के कारण से बहुत लंबे समय तक सुरक्षिता माने सुरक्षित अतिष्ठत रहने लगी। टाइपराइटर का आविष्कार से तो लिखी हुई जो सामग्री थी वो टाइप होने पर लंबे समय तक सुरक्षित रहने लगी। वैज्ञानिक प्रविधे प्रगति यात्रा पुनरपि अग्रे गता। अब वैज्ञानिक प्रविधे का मतलब वैज्ञानिक प्रविधि माने तकनीक होती है। वैज्ञानिक तकनीक की प्रगति माने वैज्ञानिक तकनीक आगे बढ़ने से वैज्ञानिक प्रगति की, वैज्ञानिक तकनीक की प्रगति की यात्रा क्या हुई? पुनरपि और भी अग्रे गता और आगे जाने लगी। तो कि फिर उसके बाद क्या हुआ? अद्य सर्वाणि कार्याणि संगणक नामकेन यंत्रेण साधितानि भवन्ति। अब टाइपराइटर से आगे जब और वैज्ञानिक तकनीक और आगे हुई तो क्या हुआ? अद्य आज सर्वाणि कार्याणि सभी कार्य क्या होते हैं? संगणक कहते हैं कंप्यूटर को। संगणक नाम के यंत्रेण कंप्यूटर नाम के यंत्र से मशीन से क्या होते हैं? साधितानि भवन्ति किए जाते हैं। आज सभी कार्य कंप्यूटर यंत्र से मशीन से किए जाते हैं। समाचार पत्राणि पुस्तकानि च कंप्यूटर माध्यमेन पठ्यन्ते लिख्यन्ते च।
तो समाचार पत्र, पुस्तकें कंप्यूटर के माध्यम से पढ़ी और लिखी जाती हैं। कंप्यूटर के माध्यम से पठ्यन्ते लिख्यन्ते च, पढ़ी और लिखी जाती हैं। करगत उद्योगे वृक्षाणाम उपयोगेन वृक्षाः कर्त्यन्ते स्म। अब करगत उद्योगे, कागज़ के उद्योग में वृक्षाणाम वृक्षों के उपयोगेन उपयोग से वृक्षा कर्त्यन्ते कि वृक्ष वृक्ष की कटाई होती थी। कागज़ के उद्योग में वृक्षों के उपयोग से वृक्ष काटे जाते थे। परम लेकिन संगणकस्य अधिकाधिक प्रयोगेण वृक्षाणां कर्तने न्यूनता भविष्यति इति विश्वासः। लेकिन संगणक के अधिक से अधिक प्रयोग से वृक्षों के काटे जाने में कमी आएगी, ऐसा विश्वास है। अनेन पर्यावरण सुरक्षायाः दिशि महान उपकारो भविष्यति। अनेन इसके द्वारा पर्यावरण की सुरक्षा की दिशा में महान उपकारो महान उपकार भविष्यति होगा, महान उपकार होगा। अधुना आपणे वस्तुक्रयार्थं रूप्यकाणाम् अनिवार्यता नास्ति। अधुना इस समय आजकल आपणे माने बाजार में वस्तु क्रयार्थम वस्तु क्रयार्थम माने खरीदने के लिए रूप्यकाणाम रुपयों की अनिवार्यता आवश्यकता नास्ति नहीं है। तो इस आजकल बाजार में वस्तुएँ खरीदने के लिए रुपयों की आवश्यकता नहीं है। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड इत्यादयः सर्वत्र रूप्यकाणां स्थानं गृहीतवन्तः। तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड इत्यादि रूप्यकाणां रुपयों के स्थानम माने रुपयों का स्थान गृहीतवन्तः ग्रहण कर लिया है। डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड आदि ने सभी रुपयों का स्थान ग्रहण कर लिया है। वित्त कोशस्य या जिसे कहते हैं बैंकस्य चापि सर्वाणि कार्याणि संगणक यंत्रेण संपाद्यन्ते। बैंक और क्या है, बैंक के सर्वाणि कार्याणि सभी कार्य संगणक यंत्रेण यानी कि कंप्यूटर से ही संपाद्यन्ते संपन्न होते हैं। बहुविधा अनुप्रयोगाः मुद्राहीनाय विनिमयाय सहायका सन्ति। बहुविधा अनेक प्रकार के अनुप्रयोगा अनुप्रयोग कहते हैं जैसे मोबाइल ऐप्स को। मुद्राहीनाय विनिमयाय को कहते हैं कैशलेस ट्रांजैक्शन।
सहायिका सन्ति, कैशलेस ट्रांजैक्शन में सहायक हैं। अनेक प्रकार के मोबाइल ऐप्स कैशलेस ट्रांजैक्शन में सहायक हैं। कुत्रापि यात्रा करणीया भवेत् रेलयान यात्रापत्रस्य वायुयान यात्रापत्रस्य अनिवार्यता अद्य नास्ति। कुत्रापि कहीं भी यात्रा करणीया भवेत्, यात्रा करनी हो तो रेलयान यात्रा पत्रस्य मतलब रेल का टिकट और वायुयान यात्रा पत्र से वायुयान का हवाई जहाज़ का टिकट अनिवार्यता अनिवार्य अद्य आजकल नास्ति नहीं है, की आवश्यकता नहीं पड़ती है। कहीं भी यात्रा करनी हो रेल टिकट और हवाई जहाज़ के टिकट की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जैसे पहले टिकट लेना पड़ता था, आजकल टिकट की आवश्यकता नहीं है। सर्वाणि पत्राणि अस्माकं चल दूरभाषयन्त्रे ईमेल इति स्थाने सुरक्षितानि भवन्ति। तो सर्वाणि पत्राणि सभी तरह के पत्र अस्माकं माने हमारे चल दूरभाष यंत्रे माने मोबाइल फ़ोन मोबाइल फ़ोन में ईमेल ईमेल में क्या कहते हैं स्थान, ये स्थान में सुरक्षितानि भवन्ति, सुरक्षित होते हैं। यानि संदर्श्य वयं सौकर्णेन यात्राया आनंदम गृहीमः। तो क्या यानी माने जिन्हें संदर्श्य माने दिखाकर वयम माने हम सब सौकर्येण यात्रा आसानी से यात्रा का आनंद ग्रहीमा आनंद ले सकते हैं या आनंद उठा सकते हैं। चिकित्सालये अपि उपचारार्थं रूप्यकाणाम् आवश्यकता अद्य न अनुभूयते। और क्या है कि चिकित्सा में भी, चिकित्सालये अपि चिकित्सा में भी उपचारार्थम माने उपचार के लिए रुपयकाणाम रुपयों की आवश्यकता आवश्यकता अद्य माने आज ना अनुभूयते, आज नहीं महसूस होती है। सर्वत्र कार्ड माध्यमेन ई बैंक माध्यमेन शुल्कं प्रदातुं शक्यते। सभी जगह कार्ड के माध्यम से, ई बैंक के माध्यम से क्या कर सकते, शुल्क माने फीस, प्रदातुम माने दे सक, शक्यते, प्रदातुम शक्यते माने दे सकते हैं। सभी जगह कार्ड के माध्यम से, ई बैंक के माध्यम से शुल्क की फीस, शुल्क या फीस दे सकते हैं। तत् दिनं नातिदूरं यदा वयं हस्ते एकमात्रं चल दूरभाषयन्त्रम् आदाय सर्वाणि कार्याणि साधयितुं समर्था भविष्यामः।
तद दिनम माने वह दिन, नाति दूरम दूर नहीं है, वह दिन दूर नहीं है, यदा माने जब, वयम हम सबके, हस्ते हाथ में, एकमात्र चल दूरभाष यंत्र माने मोबाइल फ़ोन लेकर, आदाय माने लेकर, सर्वाणि कार्याणि साधितुम सभी कार्य करने में क्या होंगे, समर्था भविष्यामः समर्थ होंगे। वह दिन दूर नहीं जब हम सब ए माह के हाथ में, जब हम सब के हाथ में एकमात्र मोबाइल फ़ोन के द्वारा सभी कार्य करने में समर्थ होंगे। वस्त्रपुटके रूप्यकाणाम आवश्यकता न भविष्यति। वस्त्रपुट के जेब में, रूप्यकाणाम माने रुपयों की आवश्यकता नहीं होगी, जेब में रुपयों की आवश्यकता नहीं होगी। पासबुक चेकबुक इत्यादियों आवश्यकता न भविष्यति। पासबुक चेकबुक इत्यादि की आवश्यकता नहीं होगी। पठनार्थ पठनार्थं पुस्तकानां समाचार पत्राणाम अनिवार्यता समाप्त प्राया भविष्यति। पढ़ने पठनार्थम पठ पढ़ने के लिए पुस्तकों की समाचार पत्रों की आवश्यकता समाप्त हो जाएगी, ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेखनार्थम अभ्यास पुस्तिकाया कर्गदस्य वा नूतन ज्ञान अन्वेषणार्थम शब्दकोशस्यापि आवश्यकता न भविष्यति। लेखनार्थम माने लिखने के लिए अभ्यास पुस्तिकाया कर्गदस्य वा अभ्यास पुस्तिका की वा माने या कर्गदस्य कागज़ की कागज़ की नूतन ज्ञान अन्वेषणार्थम नई जानकारी की खोज के लिए शब्दकोशया अपि शब्दकोश की आवश्यकता नहीं होगी। अपरिचित मार्गस्य ज्ञानार्थम मार्गदर्शकस्य मानचित्रस्य आवश्यकताया अनुभूति अपि न भविष्यति। और किस चीज़ की आवश्यकता नहीं होगी कि अपरिचित मार्ग, जैसे किसी चीज़ कहीं का रास्ता हम नहीं जानते हैं तो उसके लिए, तो अनजान रास्ते में किसके लिए ज्ञानार्थम मार्गदर्शक से, तो अनजान रास्ते में ज्ञान के लिए मार्गदर्शक की और मानचित्र से आवश्यकता और मानचित्र की आवश्यकता अनुभूति महसूस अपि न भविष्यति महसूस नहीं होगी। एतत् सर्वम एकनेव यंत्रेण कर्तुं शक्यते। यह सब कुछ केवल एक यंत्र से ही संभव हो जाएगा। यह सब कुछ एक ही मशीन से सब किया जा सकता है।
शाकादि शाकादिक्रयार्थं फलक्रयार्थं विश्रामगृहेषु कक्षं सुनिश्चितं कर्तुं चिकित्सालये शुल्कं प्रदातुं विद्यालये महाविद्यालये चापि शुल्कं प्रदातुं किं बहुना दानमपि दातुं चल दूरभाषयन्त्रमेव अलम्। शाकादिक्रयार्थम अर्थात सब्जियों के खरीदने के लिए, फल क्रयार्थम फल खरीदने के लिए, और क्या है, विश्राम गृहेषु विश्राम घर में कक्षम सुनिश्चितम कर्तुम कमरा सुनिश्चित करने के लिए, चिकित्सालय शुल्कम प्रदातुम चिकित्सा में फीस देने के लिए, विद्यालय महाविद्यालय अपि शुल्कम प्रदातुम विद्यालय में या महाविद्यालय में शुल्कम माने फीस प्रदातुम देने के लिए, किम बहुना दानमपि दातुम क्या होगा, चल दूरभाष यंत्रमेव अलम, केवल मोबाइल फ़ोन ही पर्याप्त होगा। विद्यालय महाविद्यालय की फीस देने के लिए केवल केवल क्या होगा, मोबाइल फ़ोन ही पर्याप्त होगा। डिजीभारतम इति अस्यां दिशि वयं भारतीया द्रुतगत्या अग्रेसराम। डिजिटल डिजीभारतम भारतम डिजीभारतम मतलब डिजिटल इंडिया इति अस्यां दिशि इस दिशा में हम वयं माने हम सब भारतीय हम सब भारतीय द्रुत गत्या तीव्र गति से अग्रेसराम आगे बढ़ रहे हैं। तो आपको समझ में आया डिजिटल इंडिया का मतलब क्या है, जो सब कुछ मोबाइल ऐप से और कैशलेस ट्रांजैक्शन करके और सब कुछ मोबाइल से करें, वो डिजिटल इंडिया होता है। ठीक है, आपको समझ में आया। अब आगे देखिए इसकी एक्सरसाइज करते हैं। उस सबसे पहले आप इसके शब्दार्थ को याद करिए। देखिए इसमें लिखा हुआ शब्दार्थ इसमें बुक में है, आप इनको अच्छे से याद करिए। उसके बाद सबसे पहली एक्सरसाइज अभ्यास कार्य में क्या है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। जो अधोलिखिता नाम जो नीचे लिखे हुए हैं प्रश्नों के उत्तर एक पद पे लिखने हैं। कुत्र डिजिटल इंडिया इत्यस्य चर्चा भवति, तो कुत्र कहाँ डिजिटल इंडिया की चर्चा कहाँ होती है, तो इसका उत्तर क्या लिखेंगे, संपूर्ण विश्वे, संपूर्ण विश्व में डिजिटल इंडिया की चर्चा होती है। संपूर्ण विश्व एक पद आएगा। केन सह मानवस्य आवश्यकता परिवर्तते, केन केन किसके साथ मानव की आवश्यकता परिवर्तन की आवश्यकता है, काल परिवर्तनेन, इसमें लिखेंगे काल परिवर्तनेन एक पद लिखेंगे। आपणे वस्तूनां क्रय समय केषाम् अनिवार्यता न भविष्यति, बाजार में वस्तुओं को खरीदने के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होगी? तो लिखेंगे रुपयों की, रूप्यकाणाम। नेक्स्ट में क्या है? कस्मिन् उद्योगे वृक्षा उपयुज्यन्ते। किसके उद्योग में वृक्षों की उपयोगिता है? तो करगत उद्योगे। क्या लिखेंगे? करगत उद्योगे। अद्य सर्वाणि कार्याणि केन साधितानि भवन्ति? आज सभी कार्य किसके द्वारा संभव है?
संगणक नामकेन यन्त्रेण, कंप्यूटर नामक यंत्र के द्वारा संभव है।
सेकंड में क्या है? अधोलिखितान् प्रश्नान् पूर्ण वाक्येन उत्तरत। अब ये क्या करने हैं? पूर्ण वाक्य में आपको उत्तर लिखना है। प्राचीन काले विद्या कथम गृह्यते स्म? प्राचीन काल में विद्या कैसे ग्रहण की जाती थी? तो प्राचीन काले विद्या श्रुति परंपरया गृह्यते स्म। वृक्षाणां कर्तनं कथम न्यूनतां यास्यति? वृक्षा, वृक्षों को काटना किससे कम होगा? तो लिखेंगे इसमें वृक्षाणां कर्तनं संगणकस्य अधिकाधिक प्रयोगेण न्यूनता यास्यति। संगणक कंप्यूटर के अधिक से अधिक प्रयोग करने से वृक्षों का काटना कम होगा। चिकित्सालये कस्य आवश्यकता अद्य न अनुभूयते? चिकित्सालय के में किसकी आवश्यकता आज नहीं महसूस होती है? तो चिकित्सालये रूप्यकाणाम आवश्यकता अद्य न अनुभू अनुभूयते। वयम कस्याम दिशि अग्रेसराम, हम सब किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं? तो वयम डिजीभारतम इति दिशा अग्रेसरामः। वस्त्रपुटके केषाम आवश्यकता न भविष्यति? जेब में आज किसकी आवश्यकता नहीं है? तो लिखेंगे वस्त्रपुटके रूप्यकाणाम आवश्यकता न भविष्य न भविष्यति। आज जेब में आज रुपयों की आवश्यकता नहीं है। थर्ड में देखिए क्या है, रेखांकित पदानि अधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। जो रेखांकित पद हैं उसी के आधार पर आप प्रश्न निर्माण करिए। पहला क्या है, भोजपत्रोपरि लेखनम आरब्धम। अब इसमें अंडरलाइन किसमें है, लेखनम में। भोजपत्र पर के ऊपर लिखना आरंभ हुआ, तो इसमें प्रश्न बनेगा किस पर, तो लिखेंगे भोजपत्रोपरि किम आरब्धम। फिर लेखनार्थम कर्गदस्य आवश्यकतायाः अनुभूति न भविष्यति। लिखने के लिए कागज की आवश्यकता नहीं महसूस होगी। तो कर्गदस्य पे अंडरलाइन है, तो किसकी आवश्यकता नहीं होगी, तो लिखेंगे लेखनार्थम कस्य। जब षष्ठी विभक्ति में कर्गदस्य है तो षष्ठी विभक्ति का ही आएगा कस्य।
लेखनार्थं कस्य आवश्यकतायाः अनुभूति न भविष्यति। विश्राम गृहेषु कक्षं सुनिश्चितं भवेत्। अब विश्राम गृहेषु पे अंडरलाइन है, विश्राम गृह में ये षष्ठी बहुवचन है, इसमें लिखेंगे कुत्र कक्षम या केसु कक्षम सुनिश्चितं भवेत्, दोनों आ सकते हैं, कुत्र भी आ सकता है और केशु भी आ सकता है। सर्वाणि पत्राणि चल दूरभाष यंत्रे सुरक्षितानि भवन्ति। चल दूरभाष यंत्रे पे सभी पत्र मोबाइल फ़ोन में सुरक्षित होते हैं, सभी कागज सभी पत्र तो किसमें सुरक्षित होते हैं, तो किसमें के लिए क्या लिखेंगे, कस्मिन। सर्वाणि पत्राणि कस्मिन सुरक्षितानि भवन्ति। वयम उपचारार्थम चिकित्सालयं गच्छामः। हम उपचार के लिए चिकित्सालय जाते हैं। तो उपचार के लिए तो किसके लिए, तो वयम किमर्थम चिकित्सालयं गच्छामः, ये लिखेंगे। ठीक है, अब फिर फोर्थ में आइए, उदाहरण अनुसृत्य विशेषण विशेष मेलनम कुरुत। उदाहरण के अनुसार विशेषण विशेष को मिलाइए। विशेषण विशेष आप जानते होंगे, विशेषण जो विशेषता हो उसे विशेषण कहते हैं और जिसकी विशेषता बताई जाए वो विशेष होता है। एक उदाहरण समझाया गया है, जैसे संपूर्ण विशेषण है पूरे विश्व में, और विशेष क्या है, भारतीय विशेष है।
मौखिकम मौखिकम को ज्ञानम से मिलाएँगे, मनोगता कार्याणि से मिलाएँगे, टंकिता काले से मिलाएँगे। इसकी विशेषता क्या है? काले, विशेष क्या है? काले। फिर महान महान को किससे मिलाएँगे? उपकारा से। मुद्रा विहीना विनिमया। इस तरीके से विशेषण विशेष से मिलाएँगे।
फिर फाइव फिफ्थ में क्या है, अधोलिखित पदयो संधि कृत्वा लिखत। अब इसको आपको संधि करके लिखना है, अलग अलग विच्छेद करके लिखा हुआ है, आपको इसकी पूरी एक संधि बनानी है। जैसे पदस्य प्लस अस्य, तो इसका पूरी संधि क्या बनेगी, पदस्यास्य। ताल पत्र प्लस उपरि, तो ताल पत्रोपरि। चा अतिष्ठत, तो लिखेंगे चा अतिष्ठत। करगद प्लस उद्योगे, तो इसको पूरा क्या लिखेंगे, करगदोद्योगे। क्रय अर्थम, तो क्रयार्थम हो जाएगा। इति अन्यो इत्यन्यो। उपचार अर्थम उपचारार्थम। इस तरीके से आपको पूरी संधि बनानी है, विच्छेद करके लिखा हुआ है। ठीक, अब सिक्स में आइए, उदाहरण अनुसृत्य अधोलिखितेन पदेन लघु वाक्य निर्माणम कुरुत। आपको ये एक उदाहरण देके समझाया गया है, एक, एक शब्द दिया गया है, पद दिया है, आप इसको इसी पद से आपको एक वाक्य बनाना है।
जैसे एक बना के बताया गया है जिज्ञासा। जिज्ञासा का क्या? मम मनसि वैज्ञानिकानां विषये जिज्ञासा अस्ति। मेरे मन में वैज्ञानिकों के विषय में जिज्ञासा है। इसी तरीके से आपको आवश्यकता, सामग्री, पर्यावरण सुरक्षा, विश्राम गृहम, इसकी आपको एक सेंटेंस बनाना है, पूरा वाक्य बनाना है। तो चलिए बनाते हैं इसको। आवश्यकता का क्या लिखेंगे? अद्य तु लेखनार्थम कर्गदस्य आवश्यकता नास्ति। आज आजकल लिख लिखने के लिए कागज़ की आवश्यकता नहीं है। सामग्री सामग्री के लिए टंकिता सामग्री अधुना न्यूना एव प्राप्यते। पर्यावरण सुरक्षा के लिए क्या बनाएंगे? वृक्षेभ्यः पर्यावरण सुरक्षा भवति। वृक्षों से पर्यावरण की सुरक्षा होती है। विश्राम गृहम जना तीर्थेषु विश्राम गृहम अन्वेषयन्ति। ठीक है, लोग तीर्थ जगह पर विश्राम गृह ढूंढते हैं। अब सेवेंथ में देखिए क्या है कि उदाहरण अनुसारम कोष्ठ कोष्ठक प्रदत्तेषु पदेषु चतुर्थी प्रयुज्य रिक्त स्थान पूर्ति कुरुत। उदाहरण के अनुसार कोष्ठक में जो पद दिया है उसकी चतुर्थी विभक्ति प्रयोग करके रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। जैसे एक दिया गया है भिक्षुकाय धनम ददातु, भिक्षुक का चतुर्थी विभक्ति में भिक्षुकाय बनता है तो भिक्षुकाय धनम ददातु। इसी तरीके से आपको बनाना है। पहला क्या है? डैश पुस्तकम देही। कोष्ठक में क्या दिया है आपको? छात्र। इसकी छात्र की चतुर्थी विभक्ति क्या होती है? छात्रेभ्यः, तो या छात्राय, तो छात्राय पुस्तकम देही। ठीक है। अहम डैश वस्त्राणि ददामि, मैं तुमको, मैं वस्त्र देता हूँ। तो निर्धन दिया है कोष्टक में, निर्धन की चतुर्थी व्यक्ति क्या होगी? निर्धनाय। अहम निर्धनाय वस्त्राणि ददामि, मैं निर्धनों के लिए वस्त्र देता हूँ। डैश पठनम रोचते, और लता दिया है कोष्टक में, लता का क्या बनेगा? चतुर्थी विभक्ति में स्त्रीलिंग है तो बनेगा लतायै, तो लतायै पठनम रोचते, लता को पढ़ना पसंद है। रमेशा डैश अलम, सुरेश दिया है तो सुरेश की चतुर्थी में आएगा सुरेशीय, रमेशा सुरेशीय अलम, रमेश के लिए सुरेश पर्याप्त है। डैश नमः अध्यापक दिया है तो अध्यापक की चतुर्थी में क्या आएगा? अध्यापकाय नमः। वैसे भी इसमें तो चतुर्थी यूज ही करनी है, वैसे नमः के प्रयोग में सदैव चतुर्थी व्यक्ति का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, उम्मीद है आपको पूरा लेसन ठीक से समझ में आया होगा, लेकिन अगर फिर भी किसी तरह की कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर पूछें। धन्यवाद।